Hello friends, technical Samal YouTube channel में आपको दिल से बहुत बहुत स्वागत है। आज इस टॉपिक के अंदर में जानेंगे जो plug रहता है दोस्तों, 3 pin का और 2 pin का जो plug रहता है सॉकेट में आप लोग लगाते हैं, उसमें आखिरकार कट क्यों लगता है, ससुरा कट क्यों लगा के रखा है, आज इस Video में आपको जानने को मिलेगा। आप लोग ये मन में सोचे होंगे कभी ना कभी ये कट क्यों लगाया जाता है plug का अंदर में दोस्तों, लेकिन ससुरा हर plug में ये कट नहीं आता है दोस्तों। हर plug में मतलब आप देखा होगा जो 2 pin का रहता है उसमें कहीं कहीं में कट आता है और कहीं कहीं में कट नहीं आता है। उसका आखिरकार कारण क्या है दोस्तों? जितना भी सारे पिन का अंदर में कट आता है ये दोस्तों जो बनावटी धातु का हिसाब से आता है दोस्तों। अगर ये ब्रास का है, ब्रास का यानी कि देखिए दोस्तों जो ब्रास है मतलब कि ये पीतल का, अगर ये पीतल का बना हुआ रहेगा तो इसका अंदर में कट आएगा ज़रूर। देख लीजिए, अगर दूसरा रहेगा तो उसमें ये कट नहीं आएगा। देख लीजिए अभी मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए एक 2 pin का ये टॉप है दोस्तों plug, इसमें देखिए ये कट है दोस्तों। आप तो सोचे होंगे दोस्तों ये पीतल जैसा नहीं दिख रहा है तो क्यों इसका अंदर में कट आया है दोस्तों। आप सोचे होंगे ये जो कट आता है ये तो बोला ब्रास कलर में ही आता है कट, अभी सफ़ेद कलर में क्यों आता है दोस्तों? सफ़ेद कलर में भी आता है, इसका एक रीजन है, मैं अभी आपको बताता हूँ। इसको अगर आप काटेगा तो आपको पीतल जैसा दिखेगा दोस्तों। तो ये देखिए आपका सामने दूसरा के plug लेकर आया जो 3 pin का plug है दोस्तों। देखिए इसमें एक भी कट नहीं है। ससुरा क्या दिमाग लगाया, किसमें कट देता है किसमें कट नहीं देता है। ये दूसरा मेटल में बना हुआ है इसलिए इसमें कट नहीं है। तो आखिरकार जो कट आता है वो कौन सा मेटल में बना है तो आपको बताया ब्रास में बनाया हुआ है दोस्तों। अब ब्रास में क्यों बना के कट मारता है, इसमें क्यों नहीं कट मारता है, तो अभी हम जानते हैं इसमें क्यों नहीं मारता है कट। आखिरकार दोस्तों जो व्हाइट कलर का टॉप रहता है, देखिए व्हाइट कलर का टॉप में कट क्यों लगता है दोस्तों। इसके लिए दोस्तों जो ब्रास का ऊपर में एक कोटिंग दिया जाता है, देख लीजिए दोस्तों ये कोटिंग दिया जाता है निकेल का। इसे निकेल का कोटिंग दिया जाता है, जो रस्ट है, जो जंक है दोस्तों, जंक नहीं पकड़ेगा बोल के उसके लिए हम निकेल का एक कोटिंग देते हैं उसका ऊपर में। आखिरकार दोस्तों जो कट लगता है, देख लीजिए कट जो लगता है वो एम्पियर का ऊपर में डिपेंड करता है। देख लीजिए ये एम्पियर ऊपर का डिपेंड करता है, जो कि ब्रास में जो मेटल में बना रहता है जो plug, उसका ऊपर में जो एम्पियर का कैपेसिटी हिसाब से इसमें कट लगा जाता है। देखिए जैसा ब्रास का जो मेटल हम यूज करेंगे, अगर ज़्यादा एम्पियर पास करेगा तो हीट होकर फैल जाएगा दोनों तरफ में। देख लीजिए इस तरफ में फैल जाएगा, वो उस तरफ में फैल जाएगा। तो जब फैल जाएगा तो हम जो सॉकेट में अगर उसको लगा के रखेंगे तो उसका अंदर में क्या होगा, वो फैल जाएगा। जैसा फैल जाएगा अंदर में हम निकाल नहीं पाएंगे, वहाँ चिपक जाएगा वो मेटल में। तो इसलिए दोस्तों कट लगाने के कारण से जैसा हीट होगा वो हीट को मैनेजमेंट करने के लिए जो गैप है दोस्तों वो कट वो गैप में भरेगा अगर ज़्यादा एम्पियर लेगा तो। इसलिए ये जो पिन है दोस्तों, ये पिन जैसा हम सॉकेट के अंदर में घुसाएंगे तो हमारा जो पिन है वो आसान से निकल जाएगा। अगर ये पिन गर्म हो जाएगा, अगर कट नहीं रहेगा तो गर्म होने के वजह से क्या होगा, इसमें अगर फैल जाएगा तो हम निकाल नहीं पाएंगे। अगर कट लगा होगा तो ये पिन आसानी से निकल जाएगा। देख लीजिए दोस्तों, ऐसा निकालने के बाद में आसानी से निकल जाएगा। तो ये Video देखने के लिए दोस्तों आपको अशेष अशेष धन्यवाद। अगर कुछ डाउट है नीचे कमेंट कीजिए दोस्तों।